हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ANGLO ORIENTAL CONTROVERSY के बारे में, पाश्चात्य प्राच्य विवाद। और ये जो टॉपिक है आप लोगों का D Ed, D El Ed, B Ed, B El Ed, B A, B Ed, M Ed के बच्चों के लिए। और साथ में ये जो टॉपिक है आप लोगों का, ये यूपीएससी तक में भी ये टॉपिक पढ़ाया जाता है। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सभी बच्चों के लिए। और ये जो बीएड है, बीएड के अंदर आपको सब्जेक्ट दिया होता है कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन, इसी तरीके से बीए बीएड में भी होता है। तो आपको ये जो समकालीन भारत तथा शिक्षा का ये जो सब्जेक्ट है, ये आपको इन सभी कोर्सेज में जो एजुकेशन से जुड़े हुए हैं उसमें मिल जाएगा। तो उसके अंदर जब हम पॉलिसीज़ की शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं वो करते हैं हम charter act ऑफ 1813 की। ANGLO ORIENTAL controversy जो स्टार्ट हुई थी इसी एक्ट के बाद में हुई थी। और इसको स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, शेयर कीजिए, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समय व्यतीत नहीं करते हैं हम। तो एक इंपॉर्टेंट पॉलिसी है और इसके बाद में जो सीरीज़ है वो पूरी मैं पॉलिसीज़ की लाने वाली हूँ, तो आप लोग मेरे साथ में बने रहिएगा, जिसमें कि मैं मैकॉले मिनट्स आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी, एडम्स रिपोर्ट शेयर करूँगी, तो वो सब आपको मिल जाएगा। और जो बच्चे नए हैं वो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट पर आपको सारे वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे। तो प्लेलिस्ट भी आप लोगों की अलग अलग हैं, जैसे सीडीपी के बच्चों के लिए अलग प्लेलिस्ट है, सीटेट की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अलग प्लेलिस्ट है, K V S D triple S B की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, बीएड के बच्चों के लिए अलग से प्लेलिस्ट है। और कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन है जो इस सब्जेक्ट की एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट पर जाकर आप कंटेम्प्रेरी से रिलेटेड जो भी वीडियोज़ हैं वो देख सकते हैं। तो देख लेते हैं हम ये ANGLO ORIENTAL CONTROVERSY, पाश्चात्य प्राच्य विवाद। This dispute originated from the Charter Act of 1813 of the East India Company, Charter Act 1813. तो ये जो विवाद है हमारा ANGLO ORIENTAL CONTROVERSY, ये कब से शुरू हुआ? जो charter act 1813 के अंदर आया था, जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी लाई थी, तब से ये आपका डिस्प्यूट बना हुआ था। इसके बारे में अभी हम आगे भी पढ़ेंगे। The Charter Act of 1813 passed by the British Parliament and continued the company's rule in India. यानी कि जो charter act है ये किसके द्वारा पास किया गया था? ये ब्रिटिश पार्लियामेंट के थ्रू हुआ था और इसको जो इंडिया में कंपनी का रूल है उसको लगातार चलाने के लिए लाया गया था, ताकि जो रूल है इंडिया के अंदर वो बना रहे कंपनी का।
However the company's commercial monopoly was ended. अब देखिए क्या था कि उसकी जो आपका एक्ट आया था 1813, उसके बाद में जो कंपनी का मोनोपोली था, एकाधिकार था। कमर्शियल मोनोपोली का मतलब होता है वाणिज्य एकाधिकार, यानी कि आप सिर्फ आप ही बिजनेस कर रहे हैं, यानी कि ब्रिटिशियंस ही बिजनेस कर रहे हैं इंडिया के अंदर, जो भी ट्रेड कर रहे हैं और कोई नहीं कर रहा है। तो वो जो मोनोपोली थी, एकाधिकार था, वो ख़त्म हो गया था। बट किस चीज़ में इनका अधिकार ख़त्म नहीं हुआ था, वो था टी एंड ओपियम ट्रेड, यानी कि जो चाय और अफीम का व्यापार, ओपियम ट्रेड को हम अफीम का व्यापार बोलते हैं, and the trade with China, और जो चाइना के साथ जो व्यापार किया जाता था उसमें अभी भी इनका एकाधिकार ही था, बट बाकी का जो इनका ट्रेड में मोनोपोली था वो ख़त्म हो चुका था। This reflects the growth of British power in India, यानी कि इससे हमें क्या दिखता है कि ब्रिटिश पावर कितनी थी इंडिया के अंदर, यानी कि वो कितना मतलब पावरफुल उस टाइम पे रूल कर रहे थे हम लोगों पे। अब देखिए इसमें एक चीज़ जो है समझने वाली, जो मोनोपोली ख़त्म हुई थी, एकाधिकार ख़त्म हुआ था, तो वो क्यों हुआ था, क्या रीज़न था, तो उसको हम देख लेते हैं, क्योंकि ये भी एक पॉइंट है, इससे भी जो आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उसमें क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो देखिए, due to Napoleon Bonaparte continental system in Europe which prohibited the import of British goods into French allies in Europe, British traders and merchants suffered. यानी कि अब देखिए इसका मतलब क्या है कि यूरोप के अंदर क्या था, नेपोलियन बोनापार्ट का कॉन्टिनेंटल सिस्टम था, और उसके अंदर क्या था कि जो ब्रिटिश से जो भी हम गुड्स इंपोर्ट करते थे वो उस पर उन्होंने बैन लगा दिया था कि ब्रिटिश से ब्रिटिशियन से गुड्स नहीं लिए जाएंगे। तो इससे क्या आ रहा था कि जो ब्रिटिश जो ट्रेडर्स थे उनको काफ़ी नुकसान हो रहा था, क्योंकि वो अपना जो माल थे, अपना जो भी सामान था वो नहीं बेच पा रहे थे, अपने गुड्स को नहीं बेच पा रहे थे यूरोप के अंदर। So they demanded for a share in the British trade in Asia and dissolve the monopoly of the East India Company. अब देखिए जो ब्रिटिशियंस थे वो क्या थे, उनको बहुत नुकसान हो रहा था, तो जो यूरोपियंस थे उन्होंने क्या, उन्होंने एक डिमांड रखी कि जो ब्रिटिश ट्रेड है उसमें उनको एक शेयर चाहिए, जो भी वो इंडिया में के अंदर ट्रेड कर रहे हैं उसके अंदर उनका भी एक शेयर होना चाहिए। अब इससे क्या हुआ कि जो ब्रिटिशियंस की मोनोपोली थी वो ख़त्म हो गई, क्योंकि अब उनको एक शेयर उनको भी देना होता था। स्टार्टिंग में क्या था कि this the company objected to this, कि जो कंपनी है इसने इसका ऑब्जेक्शन किया, विरोध किया, बट क्या हुआ कि उनको मानना पड़ा। बट फिर भी उन्होंने जो तीन ट्रेड्स थे उसको रख लिया था, मतलब उसमें उन्होंने मोनोपोली ख़त्म नहीं की थी, जिसमें अभी हमने बात की थी, एक था टी हमारा, एक अफीम का व्यापार था हमारा, और दूसरा था चीन के साथ जो व्यापार था।
Finally, British merchants were allowed to trade in India under a strict licensing system under the Charter Act of 1813. But in trade with China and the tea trade and the company still remained its monopoly. तो जो अभी हमने बात की वही वाली बात है कि 1813 का जो charter act आया था उसके अंदर इन्होंने एक लाइसेंसिंग सिस्टम किया जिसके अंदर उनको एक पार्टनरशिप की तरह हम कह सकते हैं कि पार्टनरशिप उन्होंने दी यूरोपियंस को जो इंडिया के साथ वो व्यापार कर रहे हैं उसके अंदर, और उसके में भी उन्होंने इन जो ट्रेड थे इसको एग्जाम्प्ट रखा, उसको इंक्लूड उन्होंने नहीं किया, उसमें अभी भी उनकी मोनोपोली थी। सो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा ये जो कमर्शियल मोनोपोली थी ये क्या थी। तो इसलिए मैंने अलग से ये नोट्स इसका बनाया ताकि आप लोगों को ये क्लियर हो जाए, और इन नोट्स को आप अपने एग्जाम के लिए एज इट इज़ प्रिपेयर कर सकते हैं। इसके अंदर सारे जो पॉइंट्स हैं वो सब इंक्लूड हैं। अब देखिए जो charter act है इसमें ट्रेड्स के बारे में तो था ही, साथ में एक इन्होंने एजुकेशन के बारे में बात की थी, तो क्योंकि जो ये कंट्रोवर्सी है हमारी एजुकेशन से रिलेटेड ही है, तो उसको हम देख लेते हैं। In this charter it was instructed that it would be the responsibility of the company, company to arrange education in the areas ruled by the British company, but it was not made clear what the nature of the education would be. अब देखिए इस चार्टर के अकॉर्डिंग, यानी कि जो 1813 के अंदर ये आपका एक्ट आया था charter act, उसमें क्या था कि ये बोला गया था कि कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंडिया के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम है उसको वो देखे, उसके लिए रूल्स रेगुलेशन बनाए, बट इसमें ये क्लियर नहीं किया गया था कि वो जो एजुकेशन है वो किस तरीके की होनी चाहिए। तो नेचर ऑफ एजुकेशन को लेकर उसमें क्या था, एक विवाद था, एक डिस्प्यूट था, वो भी देख लेते हैं हम। After this act two groups या क्लासेस हम बोल सकते हैं are formed in the company, one orientalist and other is Anglicist. तो इसमें क्या था कि इस एक्ट के बाद में दो ग्रुप बन गए थे या दो क्लास जिसको हम बोल सकते हैं वो बन गए थे, तो जिसमें से एक थे एंग्लिसिस्ट और एक थे ओरिएंटलिस्ट, यानी कि इसमें थे पाश्चात्यवादी और प्राच्यवादी। हिंदी के, क्योंकि देखिए जो हिंदी के बच्चे हैं वो भी जुड़े हुए हैं, तो इसलिए मैं साथ के साथ बता रही हूँ। तो आप लोग जो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं, अपने नोट्स बनाते रहें साथ के साथ। अब देख लेते हैं हम ओरिएंटलिस्ट को देख लेते हैं क्या है ये। The Orientalist Anglicist controversy was a controversy regarding the nature of education, मतलब एजुकेशन को लेकर थी ये controversy. The Orientalist were led by doctor H H Wilson and H T Prinsep. तो इनके यानी कि जो मेन जो लोग थे वो कौन थे इसमें, एच एच विल्सन और एच टी प्रिंसेप थे, who were supporters of the study of traditional Indian learning and Western science using languages such as Sanskrit, Arabic and Persian. यानी कि ये जो ये थे डॉक्टर एच एच विल्सन और एच टी प्रिंसेप जैसे जो लोग थे वो सपोर्ट कर रहे थे कि आप जो भी वेस्टर्न आप लिटरेचर पढ़ाना चाह रहे हो या कोई भी साइंस जो आप पढ़ाना चाह रहे हो तो वो इंडियन लैंग्वेज के अंदर होनी चाहिए, संस्कृत, अरेबिक या पर्शियन जैसी लैंग्वेजेस के अंदर लोगों को वो नॉलेज दी जानी चाहिए। यानी कि देखिए अब यहाँ पे इन्होंने इंग्लिश की बात नहीं की है, इन्होंने क्या है क्या है इंडियन लैंग्वेजेस में ही आप वेस्टर्न नॉलेज दीजिए। Most of the senior and experienced officers of the company were in this class, यानी कि जो बहुत सीनियर और एक्सपीरियंस लोग थे वो इसके अंदर इंक्लूड थे इस क्लास के अंदर। They use the word literature in the order of 1813, यानी कि जो उन्होंने लिटरेचर यानी साहित्य का नाम लिया 1813 चार्टर के अंदर, तो उससे उनका क्या मतलब था, to mean Indian literature and form the world Indian scholars. They took it the to mean the scholars of Indian literature they wanted. यानी कि इसमें क्या है कि उन्होंने जो वर्ड लिया, नाम लिटरेचर का नाम लिया, तो उससे उनका मतलब इंडियन लिटरेचर से ही था, इंडियन इंडियन स्कॉलर से था। तो इससे वो चाहते क्या थे, क्यों चाहते थे वो, क्योंकि थे तो वो भी ब्रिटिशियंस ही थे, तो क्यों चाहते थे कि जो इंडियंस हैं उनको इंडियन लैंग्वेजेस में ही पढ़ाया जाए या इंडियन लिटरेचर उनको पढ़ाया जाए ज़्यादा। तो वो रीज़न हम देख लेते हैं कि वो आखिर में वो लोग चाहते क्या थे इससे। तो देखिए इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि वो चाहते क्या थे। Education should be given in Indian India through Indian languages, यानी कि जो इंडिया के अंदर आप जो भी एजुकेशन दें वो इंडियन लैंग्वेजेस में दें, जिसमें संस्कृत, हिंदी और अरेबिक थी। सम लिबरल्स यानी उदारवादी were also in favour of giving general knowledge of western knowledge and science to Indians, यानी कि कुछ लोगों का ये भी मानना था कि जो लोग हैं उनको सिर्फ इंडियन लिटरेचर ही नहीं पढ़ाया जाए बल्कि उनको वेस्टर्न नॉलेज भी देनी चाहिए, वेस्टर्न साइंस भी उनको पढ़ाया जाना चाहिए इंडियंस को। But they had their own arguments in this regard, तो यानी कि इसमें भी इनके खुद के भी कुछ आर्ग्यूमेंट्स थे कि क्यों ऐसा होना चाहिए, तो वो हम देख लेते हैं। तो इसमें देखिए सबसे पहले तो विल्सन जैसे लोगों के बारे में दिया हुआ है, जो विल्सन विल्सन जैसे ऑफिसर्स उनके साथ में थे, argued that teaching Western knowledge and science in India could lead to opposition to the British in India. यानी कि उनका मानना था कि अगर हम जो वेस्टर्न नॉलेज देते हैं लोगों को, साइंस की नॉलेज देते हैं, तो उससे क्या होगा कि वो लोग ब्रिटिशियंस के खिलाफ हो सकते हैं, अपोजिट में हो सकते हैं। सेकंड जो थे प्रिंसिप जैसे जो लोग थे उन्होंने भी आर्ग्यू किया था, उनका क्या कहना था, argued that Indians are not worthy of receiving education in western languages, यानी कि जो इंडियंस है वो इस लायक ही नहीं है कि उनको क्या है आप वेस्टर्न लैंग्वेजेस को सिखाएं या वेस्टर्न लैंग्वेजेस में उनको एजुकेशन दें या फिर आप वेस्टर्न लिटरेचर या नॉलेज साइंस की उनको नॉलेज दें। तो ये प्रिंसिप जैसे लोगों का कहना था।
Some argued that by teaching Western languages, literature and science, Indian people would become aware of aware and would overthrow the British rule in India. यानी कि जो और भी कुछ लोग थे उनका कहना था कि अगर वो वेस्टर्न लैंग्वेज या लिटरेचर या साइंस लोगों को पढ़ाएंगे तो लोग क्या होंगे, अवेयर हो जाएंगे और वो ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकेंगे। तो अब देखिए, अगर यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं विल्सन प्रिंसेप जैसे लोगों की बात कर रहे हैं, तो उनका क्या कहना था, उन्होंने इसके खिलाफ बोला कि अगर आप सिर्फ इंडियन, मतलब अगर आप इंडियन, इंडिया के अंदर वेस्टर्न लैंग्वेज आप पढ़ाते हो तो इससे आपको नुकसान हो सकता है, वो ब्रिटिशियंस के खिलाफ हो सकते हैं, है ना, उनको नॉलेज हो सकती है, वो ब्रिटिशियंस को भगा भी सकते हैं, थ्रो आउट भी कर सकते हैं। तो इसलिए उन्होंने क्या कहा कि आप इंडिया के अंदर इंडिया की लैंग्वेज ही रहने दो, उनको जो नॉलेज है उनको वही रहने दो, क्योंकि उनके हिसाब से इंडिया के जो लोग हैं उनके पास इतनी नॉलेज ही नहीं थी, वो बहुत लिमिटेड थी। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अगर ये लोग बोल रहे हैं कि इंडिया के अंदर संस्कृत, हिंदी या अरेबिक पढ़ाई जानी चाहिए, उन्हीं की लैंग्वेज में पढ़ाया जाना चाहिए, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो इंडियन कल्चर को प्रिजर्व करना चाहते थे, वो खुद को प्रिजर्व करना चाहते थे, खुद को बचाना चाहते थे, क्योंकि उनको लगता था कि इंडियंस ज़्यादा इंटेलिजेंट ना हो जाए, उनको ज़्यादा नॉलेज ना मिल जाए। अब देखिए, ये तो ओरिएंटलिस्ट की बात हुई थी, अब एंग्लिसिस्ट की भी हम बात कर लेते हैं। अब देखिए, जो एंग्लिसिस्ट थे उनका मानना था कि जो इंडिया के अंदर जो भी आप नॉलेज दे रहे हो, जो लिटरेचर पढ़ाना चाह रहे हो, वो इंग्लिश लैंग्वेज में होना चाहिए। यानी कि ये लोग इंग्लिश लैंग्वेज के उसमें थे, फेवर में थे। अब क्यों थे वो भी हम आगे देखेंगे। The Anglicist were led by Charles Trevelyan and Elphinstone, who thought Western education in India should be imparting, imparted using English as a medium of instruction. यानी कि जो चार्ल्स और एल्फिनस्टोन जैसे लोग थे उनका मानना था कि इंडिया के अंदर जो आप एजुकेशन देना चाहते हो या वेस्टर्न एजुकेशन देना चाहते हो तो उसका जो मीडियम है वो इंग्लिश होना चाहिए, जो भी इंस्ट्रक्शन हो वो इंग्लिश में होना चाहिए। This class consisted mostly of young officers of the company. और ये जो इस एंग्लिसिस्ट थे इसमें क्या थे, ज़्यादातर यंग ऑफिसर्स थे। They took the word literature in the 1813 to mean Western literature and the word Indian scholars to mean Indian scholars of Western literature. यानी कि अगर ये लोग लिटरेचर की बात कर रहे थे 1813 के अंदर का जो charter act है उसकी बात हो रही है यहाँ पर, उसके अंदर अगर वो लिटरेचर की बात कर रहे थे, कौन कर रहे थे, एंग्लिसिस्ट। तो एंग्लिसिस्ट जो लिटरेचर की बात कर रहे थे तो उससे उनका क्या मतलब था, वेस्टर्न लिटरेचर। यानी कि वो इंडियन लिटरेचर की यहाँ बात नहीं कर रहे हैं, वो वेस्टर्न लिटरेचर की बात कर रहे हैं। And the word Indian scholar to mean Indian scholars of western literature. यानी कि अगर आप इंडिया के अंदर स्कॉलर्स, इंडियन स्कॉलर्स को तैयार कर रहे हैं तो इंडियन स्कॉलर्स भी किसके होंगे, वेस्टर्न लिटरेचर के होंगे, यानी कि आप वेस्टर्न लिटरेचर उनको पढ़ाएंगे। अब इससे वो चाहते क्या थे ये भी देख लेते हैं हम। They wanted that Indians should be made aware of western languages and literatures, यानी कि जो इंडियंस हैं उनको वेस्टर्न लैंग्वेजेस और लिटरेचर्स के बारे में, लिटरेचर्स को हम साहित्य बोलते हैं, अभी मैंने बताया था आप लोगों को, तो लैंग्वेजेस और साहित्य के बारे में पता होना चाहिए। The medium of education for Indians should be English, तो जो इंडियंस हैं उनके जो एजुकेशन का मीडियम है वो इंग्लिश होना चाहिए, जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनको इंग्लिश में दिए जाने चाहिए, जो भी पढ़ाया जाए उनको इंग्लिश में पढ़ाया जाए। Some fundamentalist were in favour of making the education of Christianity compulsory, यानी कि कुछ कट्टरवादी भी ऐसे थे जो कि कहते थे कि जो ईसाई धर्म की एजुकेशन है, शिक्षा है, वो अनिवार्य की जानी चाहिए एजुकेशन के अंदर। तो ये जो पॉइंट ऑफ व्यू उन्होंने रखे कि आपको इंग्लिश का इंस्ट्रक्शन रखना चाहिए, इंस्ट्रक्शन ऑफ मीडियम इंग्लिश होना चाहिए, इंग्लिश आपको वेस्टर्न लिटरेचर पढ़ाने चाहिए, वेस्टर्न इंडियन स्कॉलर्स उनको तैयार करने चाहिए। तो इस इसके पीछे क्या थॉट थे और क्या आर्ग्यूमेंट्स थे? थॉट तो हमने देखे, अब आर्ग्यूमेंट्स क्या थे वो देख लेते कि क्यों उन्होंने ऐसा बोला। But they had their own arguments in this regard. Some were thinking this from the interest of India and some were thinking this from the interest of Britain. यानी कि कुछ का मानना था कि ये इंडिया के फेवर में है और कुछ का मानना था ये ब्रिटिशियंस के फेवर में है। Those who thought in terms of Britain's interest had their own arguments, यानी कि जो सोचते थे कि ये ब्रिटिशियंस के हक में होगा या ब्रिटिशियंस के लिए अच्छा होगा अगर इंग्लिश लिटरेचर हम पढ़ा रहे हैं या वेस्टर्न लैंग्वेजेस पढ़ा रहे हैं, तो उनका क्या कहना था वो भी हम देख लेते हैं। तो देखिए, western culture could be developed in India, यानी कि इंडिया के अंदर वेस्टर्न कल्चर डेवलप हो पाएगा अगर हम वेस्टर्न लैंग्वेजेस पढ़ाते हैं तो या वेस्टर्न लिटरेचर पढ़ाते हैं तो। सेकंड क्या है, the roots of British rule in India will become stronger, यानी जो ब्रिटिश रूल्स हैं उनके जो रूट्स हैं, जड़ें मजबूत हो जाएंगी इंडिया के अंदर। नेक्स्ट क्या पॉइंट है हमारा, देखिए, English educated junior employees can be prepared for the business and administrative work of the company, यानी कि जो इंग्लिश मीडियम से जो पढ़े हुए हैं या इंग्लिश इंस्ट्रक्शंस के थ्रू जो पढ़े हुए लोग हैं वो क्या है, जूनियर एम्प्लॉयज़ का काम कर सकते हैं ब्रिटिशियंस के जो व्यापार हैं और उनके जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क है उसके अंदर। यानी कि वो उन जो इंडियंस हैं उनको इंग्लिश लिटरेचर पढ़ाकर, इंग्लिश लैंग्वेजेस पढ़ाकर, वेस्टर्न लैंग्वेजेस पढ़ाकर अपना ही एम्प्लॉय उनको बनाना चाहते थे, अपने अंडर काम कराना चाहते थे। यानी कि वो अपने लिए एक तरीके से नौकर तैयार कर रहे थे, वो जो उनकी सुने, उनकी भाषा को समझे और वो जैसा कहे वैसा काम कर सकें। British people can be prepared in India who will be Indians by birth but English by thoughts, यानी कि उनका मानना था कि अगर हम वेस्टर्न नॉलेज देते हैं तो हम ब्रिटिश पीपल्स को ही प्रिपेयर कर पाएंगे इंडिया के अंदर। यानी कि जो होंगे आप इंडिया में ही जन्म ले रहे हैं, यानी कि आप बाय बर्थ तो इंडियन होंगे बट जो आपके थॉट्स होंगे वो इंग्लिश होंगे।
एक तरीके से आप जन्म इंडिया के अंदर ले रहे हैं पर आप होंगे ब्रिटिशियंस, क्योंकि आप उनका कल्चर एक्सेप्ट कर रहे हैं, आप उनकी चीज़ों को समझ रहे हैं, आप जो उनकी लैंग्वेजेस है उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये वो लोग थे जो सोचते थे कि इससे ब्रिटिशियंस को फ़ायदा होगा अगर हम वेस्टर्न लैंग्वेजेस इंडिया के अंदर पढ़ाते हैं। अब जो सोचते थे जो लोग कि इंडिया में अगर वेस्टर्न लैंग्वेजेस पढ़ाई जाए तो इंडिया का ही फ़ायदा होगा, तो उन लोगों के भी हम व्यूज़ देख लेते हैं कि क्या उनका मानना था। अब देखिए, those who thought from the point of view of India's interest had their own arguments. उनके अपने आर्ग्यूमेंट्स थे जो सोचते थे कि इंडिया के फेवर में होगा। तो उसमें देखिए किसका नाम आता है, राजा राममोहन राय का नाम इसके अंदर आता है। तो राजा राममोहन राय जैसे जो लोग थे, argued that through this education Indians would become familiar with the latest knowledge and science and would progress themselves. यानी कि राजा राममोहन जैसे लोग जो थे, जो इंडिया के बारे में सोचते थे, इंडिया के लिए वर्क कर रहे थे, उनका मानना था कि अगर वो वेस्टर्न लैंग्वेजेस सीखते हैं, वेस्टर्न साइंस सीखते हैं, नॉलेज लेते हैं, तो इससे क्या होगा कि वो जो लेटेस्ट नॉलेज होगी, लेटेस्ट साइंस है, उससे अवेयर हो पाएंगे, फैमिलियर हो पाएंगे, उसको वो नॉलेज मिल पाएगी, उस विज्ञान की नॉलेज उनको मिल पाएगी, अलग भाषा की नॉलेज उनको मिल पाएगी, जिससे कि क्या है कि वो अपने प्रोग्रेस कर पाएंगे, प्रगति कर पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे। Due to this Anglo Oriental controversy, the company could not decide any of its education policies for twenty years. अब क्या था कि इस जो charter act था 1813 का, उसमें ANGLO ORIENTAL controversy हो गई, जो अभी हमने कंट्रोवर्सी की बात की, जो एजुकेशन से रिलेटेड थी कि कौन से क्या उनको पढ़ाया जाए, किस क्या मीडियम होना चाहिए था। तो इस कंट्रोवर्सी की वजह से ट्वेंटी ईयर्स तक कोई पॉलिसी नहीं बनी थी, क्योंकि कुछ डिसाइड ही नहीं हो पाया था, तो इसलिए पॉलिसी भी नहीं बन पाई थी। तो ये आप लोगों का charter act था, charter act 1813। इसकी पूरे मैंने फुल डिटेल में आप लोगों को ये पूरा शेयर किया है। आप इन नोट्स को अपना प्रिपेयर करके इसको अच्छे से पढ़ पढ़िए। अगर कोई डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। तो अब इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं हम कुछ, जो मैं हमेशा शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ में, क्योंकि जो मेरे वीडियोज़ हैं वो हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों तरह के बच्चों के लिए, तो सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आए इसलिए ये वर्ड्स आप लोगों के साथ में मैं शेयर करती हूँ। तो देख लेते हैं इसमें सबसे पहले है डिस्प्यूट यानी विवाद, नेक्स्ट है ओरिजिनेटेड उत्पन्न हुई, कमर्शियल व्यवसायिक, मोनोपोली एकाधिकार, ओपियम ट्रेड अफीम व्यापार, एंग्लिसिस्ट पाश्चात्यवादी, ओरिएंटलिस्ट प्राच्यवादी, लिटरेचर साहित्य। तो ये कुछ मैंने वर्ड्स लिए हैं क्योंकि बीच बीच में मैंने लिख भी दिए थे उसके अंदर, तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं लिए हैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स में। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं। और जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो आपको प्लेलिस्ट पर जाकर मिल जाएंगे। तो देखिए एजुकेशन से जुड़ा हुआ चैनल है तो एजुकेशन से जुड़े हुए ही वीडियोस इस पर आपको सारे मिलेंगे। तो जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो सभी वीडियोस को अच्छे से देखें, उनको समझें। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, और अच्छा लगता है तब भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आप कोई और वीडियो देखना चाहते हैं या फिर अगर आप कोई और टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो वो टॉपिक मुझे बताइए, वो मैं आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। और देखिए जो अभी की मैं सारी पॉलिसीज़ अब मैं आने वाले जो वीडियोस हैं उनमें सब मैं कवर करने वाली हूँ, और सारी मैं आपके कॉन्टेम्प्रेरी जो इंडिया है उसके अंदर आपके प्लेलिस्ट के अंदर आपका मैं अपलोड कर दूँगी। इसके अलावा जो भी आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे उसमें भी हो जाएगा। तो अगर आप उसमें नहीं ढूंढ पाते तो आप प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो आपको ईजिली मिल जाएगा। तो आप लोगों के लिए देखिए मैं मेहनत करती हूँ यहाँ पे, क्योंकि नोट्स बनाने में बहुत टाइम लगता है, इनको प्रिपेयर करने में टाइम लगता है। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इनको लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं और शेयर भी करें, दूसरे बच्चों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए thank you, धन्यवाद।